इंडियन प्रेमियर लीग के 16 वे सीजन का आधा सफर पूरा हो चुका है। इस सीजन में खेले जाने वाले कुल 70 लीग मुकाबलों में से 35 खेले जा चुके हैं। मंगलवार को IPL 2023 का 35 मुकाबला गुजरात टाइटन्स और मुंबई इंडियन्स के बीच खेला गया। इस रोमान्चक मुकाबले में हार्दिक पांडिया की अगुवाई वाली गुजरात टाइटन्स ने 5 बार की चैंपियन मुंबई इंडियन्स को 55 रनों से हरा कर बड़ी जीत दर्स की है। इस जीत के साथ ही हार्दिक पांडिया ने धी IPL में इतिहास रच दिया है। चन्ने सुपर किंग्स के कप्तान MS धोनी का रिकॉर्ड तोड़कर हार्दिक पांडिया IPL के सबसे सफल कप्तानों की लिस्ट में पहले पायदान पर पहुँच गए हैं। आए आज हम आपको बताते हैं इस लीग के 10 सबसे सफल कप्तान कौन है। IPL 2015 में मुंबई इंडियन्स के लिए डेब्यू करने वाले हार्दिक पांडिया ने अब तक इस लीग में कुल 113 मैच खिले हैं। बहीं पिछले सीजन से वह गुजरात टाइटन्स के कप्तान है। उन्होंने IPL 2022 में पहली बार इस लीग में कप्तानी करते हुए गुजरात टाइटन्स को खिताब जिताया था। IPL 2023 में भी गुजरात टाइटन्स का जल्वा बदकरार है। टीम साथ में से पांच मुकाबले जीत कर वाइंट स्टेबल में चेन्नाई के बाद दूसरे स्थान पर है। हारदिक पांडिया की कप्तानी की बात करें तो मंगलवार को मुंबई इंडियन्स के खिलाफ 21 मैच में गुजरात टाइटन्स की कप्तानी की है। आईपी एल में बतौर कप्तान यह उनकी सोलहवी जीत है। वहीं इस लीग में गुजरात की टीम उनकी कप्तानी में महस 5 मैच की हारी है। इस तरह बतौर कप्तान हार्दिक पांडिया की जीत का प्रतिशत 76.9 एक प्रतिशत हो गया है। बता दें कि पांड़्या के बाद केमेस धोनी का जीत प्रतिशत बतोर कप्तान 58.99 है. उन्होंने 217 में से 128 मैच जीते हैं. 58.82 के साथ तीसरे नमबर पर मुंबई के पूर्व कप्तान सचिन तेंगुलकर हैं, जिन्होंने 51 मैचों में से 30 मैच जीते हैं. चौथे नमबर पर स्टीव स्मिथ, पाचवे नमबर पर अनिल कुम्बले, छठे नमबर पर रुशब पंठ और साथवे नमबर पर शेन बॉर्ण हैं. तो दोस्तों आपको यह वीडियो कैसी लगी हमें कॉमेंट में जरूर बताएं. अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको ऐसी ही रोचक वीडियो लगातार मिलती रहें.